इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड एफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. 10-Pack Chem Tablet ER दो दवाओं से मिलकर बना है, जो टाइब 2 Diabetes Militis वाले लोगों में उच्च रक्त शरकरा के स्तर को नियंतरित करता है. यह मधुमें की गंभीर जटिलताओं जैसे कि गुर्दे की क्षती और अंधपन को रोकने में मदद करता है और दिल का दोरा या स्ट्रोक होने की संभावना को भी कम कर सकता है. 10-Pack Chem Tablet ER अकेले या अन्य मधुमें की दवाओं के साथ मिलकर निर्धारित किया जा सकता है. इसे भूजन के साथ लेने से पेट खराब होने की संभावना कम हो जाती है. सबसे अधिक लाब पाने के लिए आपको इसे नियमित रूप से प्रतीक दिन एक ही समय पर लेना चाहिए और आपको तब तक नहीं रोकना चाहिए जब तक कि आपका डॉक्टर इसकी सिफारिश न करे. यह आपके रक्ट शरकरा के स्तर को नियंत्रत कर रहा है और भविश्य में गंभीर जटलताओं को रोकने में मदद कर रहा है. यह दवा लेते समय अपने चिकित सकद्वारा अनुशन सित आहार और व्यायाम कारिक्रम पर बने रहना महत्वपूर्ण है. आपकी जीवनशेली मधुमे को नियंत्रत करने में एक बड़ी भूमिका निभाती है. इस दवा को लेने के सबसे आम दुश प्रभावों में दस्त, मतली, उल्टी, पेट खराब, सिर्दर्द और गले में खराश शामिल हैं. यदि आप इंसुलिन या सलफ़नीलूरिया जैसी आन्य मधुमे की दवाएं भी ले रहे हैं, तो निम्नरक्ट शरकरास्तर यानि की हाइपोगलाईसीमिया एक संभावित दुश प्रभाव है. इसलिए आपको यह जानना होगा कि इसे कैसे पहचाना जाए और इसे कैसे निप्ता जाए. यह दवा सभी के लिए उप्यूक्त नहीं है. इसे लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर को यह बताना चाहिए कि क्या आपको कभी केड़नी, लीवर या हिरदे रोग, अग्नियाशे की समस्या है, या यदि आप बहुत अधिक शराब पीते हैं. गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए. कुछ हन्य दवाएं इसे प्रभावित कर सकती हैं, इसलिए अपने डॉक्टर को उन सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप सुरक्षित हैं, य प्रख्थ शरकरा के स्तर की जाँच करेगा. वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद.